नमस्कार प्यारे साथियों, मैं पवन सिंह आपका इस वीडियो में स्वागत करता हूं, जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं कक्षा 12 की गणित प्रश्नावली 4.2। ठीक है, पहली बात तो सबसे बे बहुत महत्वपूर्ण जानकारी ये है कि अभी तक आप प्रश्नावली 4.2 में पढ़ते थे क्या क्या पढ़ते थे? सारणिक के गुणधर्म के बारे में। क्या पढ़ते थे? सारणिक, सारणिक के गुणधर्म, ये आप पढ़ते थे। ठीक है, और उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी पढ़ते थे। लेकिन अब ncert ने क्या किया है कि प्रश्नावली 4.2 की दे दी श्रद्धांजलि। ठीक है, जिसकी वजह से प्रश्नावली 4.2 की जगह पर आपकी प्रश्नावली आ गई है 4.3। इसका मतलब यह है कि प्रश्नावली 4.2 आपकी हटा दी गई है। ठीक है, जबकि प्रश्नावली 4.2 में बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन थे, बहुत गजब के क्वेश्चन थे, लेकिन ncert ने हटा दिया, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, हम उसके बारे में चर्चा नहीं करेंगे। जो चले गए सो चले गए। ठीक है, तो हम चर्चा करेंगे 4.3 के बारे में, और वो आपकी प्रश्नावली 4.2 बन चुकी है। ठीक है, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं त्रिभुज के क्षेत्रफल से संबंधित क्वेश्चन। तो आपने कक्षा 9 से शुरुआत की थी किसके? त्रिभुज का क्षेत्रफल पढ़ना। त्रिभुज का क्षेत्रफल पढ़ना आपने कक्षा 9 से शुरुआत की थी। कक्षा 9 में आपको क्या मिला था, शुरू करते हैं। देखिए, वहां पर आपको त्रिभुज मिला था, मान लीजिए 4 था, ये 3, ये 2, और कहा जाता था त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। किसका? त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो हीरोन के सूत्र से आप फार्मूला लगाते थे S, S minus A, S minus B, S minus C. एक तो फार्मूला आपका ये था। ठीक है, दूसरा फार्मूला आपका ये था कि त्रिभुज का क्षेत्रफल, आधार पता है, अगर ऊंचाई पता है तो फार्मूला था 1/2 आधार गुणे ऊंचाई। और जैसे ही आप कक्षा 9 से निकले, कक्षा 10 में आए, तो फिर आपको यहां पर बिंदु दे देते थे। इस प्रकार से बिंदु दिया जाता था। तो मान लेते कि x1, यहाँ पर y1 और यहाँ पर x2, और यहाँ पर बिंदु दे दिया गया क्या, x2 y2, यहाँ पर बिंदु दे दिया x3, x3 और y3। जब आप कक्षा 10 में पहुंचे तो आपने तीसरा फार्मूला पढ़ा, त्रिभुज का क्षेत्रफल। हमने इसको याद करने की ट्रिक भी बताई थी। ट्रिक क्या थी, अगर आपने हमसे पढ़ा हो तो फार्मूला था x y minus y plus x y minus y plus x y minus y. इस प्रकार से आपको तीन बार करना था और यहाँ पर आप नंबर लिखने थे। एक, ये हो जाता था दो और ये हो जाता था तीन। एक के बाद आएगा दो, दो के बाद आता था तीन, दो के बाद तीन, तीन के बाद फिर एक सर्किल बन जाता था इस प्रकार से। इस प्रकार से मान लीजिए कि ये यहाँ पर एक है, ये दो और ये हो जाता था तीन। तो पहले देखिए एक था, दो था, फिर तीन था, एक दो तीन। अब दो तीन, दो तीन, तीन के बाद देखिए फिर एक आ जाएगा, तीन के बाद एक। अब यहाँ पर तीन है, तीन के बाद एक दो, एक दो, इस प्रकार से चलता था। ये था आपका कक्षा दस का फार्मूला, ठीक है। अब आ जाते हैं कक्षा बारह में, तो कुछ तो नया सीखने को मिलेगा क्योंकि आप नई कक्षा में आए हैं, ठीक है। तो वहां पर यहाँ पर चौथा फार्मूला आपको क्या मिलेगा, त्रिभुज का क्षेत्रफल एक बटे दो। अब ये सारणिक लगा देते हैं, इस प्रकार से सारणिक का निशान लगा देते हैं, ठीक है। और यहाँ पर हो जाएगा x one y one, x two y two, और ये हो जाएगा एक्स थ्री वाई थ्री, एक एक एक। अब इस फार्मूले को हम लेकर चलेंगे, ठीक है। हाँ, एक बात और, ये तो हो गया आपका त्रिभुज का क्षेत्रफल, ठीक है। और इसी से रिलेटेड सारे के सारे जितने भी टाइप के तीन टाइप के क्वेश्चन हैं सभी इसी को इसी फार्मूले से लग जाएंगे, ठीक है। अगर कहीं पर कह दे संरेख है, क्या कहा जाए, संरेख है, जहां पर कह देता संरेख है वहां पर त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होता है वो क्या मिलता है, जीरो। क्यों? संरेख का मतलब एक ही रेखा में। अब तीन बिंदु एक ही रेखा में हो जाएंगे तो इसका क्षेत्रफल निकाल सकते हैं क्या? नहीं निकलेगा, शून्य आएगा, ठीक है। उसका क्षेत्रफल क्या आएगा, शून्य आएगा। तो अब हमने नौ से इंटर तक के को फार्मूलों के बारे में आपको जानकारी दे दी, ठीक है, कि आपने शुरुआत पहले कक्षा नौ से हीरोन के सूत्र से की, फिर त्रिभुज का क्षेत्रफल एक बटा दो आधार गुणे ऊंचाई, उसके बाद आपका तीन बिंदु का फार्मूला आ जाता था। अब ये आपका चौथा फार्मूला है और ये दोनों फार्मूले एक ही हैं। अगर आप इसका विस्तार करेंगे ना, इसका विस्तार करेंगे तो ये फार्मूला ही आपको मिलेगा, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर एक से शुरुआत करेंगे। टोटल इससे पांच क्वेश्चन दिए गए हैं और पांचों क्वेश्चनों को आज ही हम लोग सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। बेहतरीन तरीके से हम लोग शुरू करेंगे। शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर एक।
क्वेश्चन नंबर एक देखिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर एक में कहा गया कि निम्नलिखित प्रत्येक में दिए गए शीर्ष बिंदुओं वाले त्रिभुजों का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। ठीक है, यहाँ पर एक दो तीन, तीन क्वेश्चन दिए गए हैं। तीन क्वेश्चन में से हम आपको तीसरे नंबर का क्वेश्चन बता देते हैं। ठीक है, बाकी ये दो क्वेश्चन जो है, ये, ये दो क्वेश्चन आपको करना है होमवर्क में। ठीक है, ये दो क्वेश्चन आपको किस में रहेंगे, होमवर्क में। इन दोनों क्वेश्चनों को आपको सॉल्व करना है और इसका क्या आंसर आता है कमेंट्स बॉक्स में आपको पिन करना है। ठीक है, बाकी हम तीसरे क्वेश्चन को देख लेते हैं। तीसरे क्वेश्चन में हमें किस फार्मूले का इस्तेमाल करना है, त्रिभुज का क्षेत्रफल, त्रिभुज का क्षेत्रफल। फार्मूला क्या है आपको पता है, क्या होता है फार्मूला? फार्मूला होता है एक बटे दो एक्स वन वाई वन और sorry X one X two X three Y one Y two Y three एक एक एक, ये होता है। ठीक है, अब इसमें हमें क्या करना है, वैल्यू रखना है। आपको पता है कि जो पहला बिंदु है इसमें एक्स वन और वाई वन होते हैं, एक्स टू और वाई टू, इसमें हो जाएगा एक्स थ्री और वाई थ्री। ठीक है, अब हम वैल्यू को इसमें रख देते हैं। चलिए रखेंगे, देखते हैं उसके बाद क्या मिलता है हमें। एक बटे दो, एक्स वन की वैल्यू माइनस का दो, एक्स टू की वैल्यू तीन दी गई है और एक्स थ्री की वैल्यू माइनस का एक, वाई वन की वैल्यू माइनस का तीन, वाई टू की वैल्यू दो और वाई थ्री की वैल्यू माइनस का आठ, एक एक एक। ठीक है, अब इसका हमें करना है विस्तार, तो लिखेंगे आर वन के सापेक्ष, आर वन के सापेक्ष विस्तार करने पर, आर वन आपका कौन है, ये लाइन आपकी आर वन है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। एक बटे दो किसका नंबर है, माइनस दो का, तो यहाँ पर आएगा क्या, माइनस का दो और सारणिक बना लेना है। इस लाइन को बंद करेंगे, इसको बंद करेंगे, बचता कितना, दो एक माइनस का आठ एक। फिर उसके बाद रहता है बीच में माइनस, और ये आपका माइनस का तीन पहले से दे दिया है। फिर सारणिक बनाएंगे, अब इस लाइन को बंद करेंगे, ऊपर वाली लाइन बंद होगी तो बचेगा तीन माइनस एक एक एक।
उसके बाद प्लस का वन। फिर सारणिक बनेगा, ये लाइन बंद होगी, ऊपर वाली लाइन बंद होगी, बचेगा तीन माइनस एक दो आठ। अब इसको हमें क्या करना है, ये आपका कोष्टक हो जाएगा बड़ा वाला, ठीक है। और चलिए अब आगे शुरू करते हैं। ये आपका एक बटे दो चलता रहेगा, एक बटे दो, इसको सॉल्व करेंगे तो माइनस का दो तो पहले से ही है, माइनस का दो, एक का गुणा दो में करेंगे, दो एक अन्नम दो हो जाएगा, बीच में रहेगा माइनस आठ एक अन्नम आठ, माइनस का आठ, ये माइनस हो जाएगा प्लस का आठ, बीच में माइनस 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 प्लस तीन हो जाएगा। उसके बाद तीन एक अन्नम तीन माइनस माइनस एक का गुणा एक के साथ तो माइनस का एक हो जाएगा प्लस का एक और प्लस वन वन और आठ त्रिक चौबीस माइनस दो एक अन्ना माइनस का दो तो हो जाएगा प्लस का दो। अब इसको बंद कर लेंगे और ये हो जाएगा एक बटे दो। अब इसको आगे हम हल करेंगे, ठीक है। तो माइनस का दो, आठ और दो दस हो जाएगा, प्लस तीन एक चार, उसके बाद प्लस वन, अट्ठाईस और दो कितना हो जाएगा तीस, तो आएगा एक बटे दो, दस दूनी माइनस का बीस, चार तिहाई बारह, तीस इकन्नम तीस, तो हो जाएगा एक बटे दो, तीस और कितना हो जाएगा तीस बारह, चालीस दो बयालीस। आगे सॉल्व करेंगे तो एक बटे दो, बयालीस से बीस घटा देंगे तो हो जाएगा बाईस, और इसको काटेंगे दो इकन्नम दो, यानी ग्यारह वर्ग इकाई आएगा, वर्ग इकाई, ये हो जाएगा आंसर, ठीक है। और ये दो क्वेश्चन आपको होमवर्क में करना है क्योंकि सेम टू सेम क्वेश्चन है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर एक आपको पूरी तरह से समझ में आ गया होगा, कहीं पर कोई डाउट हो, कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में पूछ सकते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर एक के बाद हम लोग आराम से सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर दो। दूसरा क्वेश्चन देखिए बच्चों, दूसरे क्वेश्चन में कहा गया दर्शाइए कि बिंदु ए बी सी संरेख है। संरेख है इसका मतलब यह है कि त्रिभुज का क्षेत्रफल जीरो निकलेगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लिखेंगे त्रिभुज का क्षेत्रफल। त्रिभुज का क्षेत्रफल क्षेत्रफल। फार्मूला आपको पता चल ही चुका है, एक बटे दो, और सारणिक का निशान लगाएंगे X one X two X three Y one Y two Y three एक एक एक, ये हो जाएगा आपका फार्मूला। ठीक है, और आपको पता है कि ये पहले बिंदु में एक्स वन, ये हो जाएगा Y one, X two Y two, ये हो जाएगा एक्स थ्री और वाई थ्री। अब इसमें हमें वैल्यू को क्या कर देना, रख देना है। सॉल्व करने पर अगर हमें त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या मिलेगा, उसने कहा संरेख, दर्शाइए कि बिंदु ए बी सी संरेख है। संरेख होने का मतलब ये है कि तीनों जो रेखा, जो तीनों बिंदु है ना, ये एक रेखा में, मान लीजिए बिंदु ए है और ये बिंदु बी है और यहाँ पर बिंदु सी है, इसका मतलब होता है संरेख है। और संरेख में त्रिभुज का क्षेत्रफल जीरो मिलता है। इसका मतलब है कि वैल्यू को रखने के बाद अगर हम सॉल्व करेंगे तो हमें त्रिभुज का क्षेत्रफल जीरो मिलेगा। ठीक है, चलिए वैल्यू को रखते हैं, तो हो जाएगा एक बटे दो, एक्स वन है ए, एक्स टू है बी, एक्स थ्री है सी, वाई वन है B plus C, Y two है सी प्लस ए और वाई थ्री है A plus B, A plus B, एक एक एक, ये हो जाएगा। अब जैसा कि हमने आपको बताया कि आपका 4.2 सारणिक के गुणधर्म हटा दिए गए हैं, तो हम यहाँ पर गुणधर्म का इस्तेमाल नहीं कर सकते। ठीक है, तो ये गुणधर्म का इस्तेमाल करने के लिए इन्हें हमें जोड़ना पड़ेगा। जोड़ने के बाद ए प्लस बी हम कॉमन कर लेंगे। कॉमन करने के बाद दो पंक्तियां आपस में बराबर हो जाएंगी या दो कॉलम आपस में बराबर हो जाएंगे और सारणिक का मान जीरो हो जाएगा, लेकिन उसका इस्तेमाल हमें अब नहीं करना है। ठीक है, अब सीधे सीधे इसका हम विस्तार करेंगे, तो लिखेंगे आर वन के सापेक्ष, आर वन के सापेक्ष विस्तार, विस्तार करने पर। ठीक है, चलिए करते हैं विस्तार। तो एक बटे दो बड़ा कोष्टक लगाएंगे, ए है सारणिक लगाएंगे, ए है इस लाइन को बंद करेंगे, इस लाइन को बंद करेंगे, क्या बचेगा C plus A, A plus B, एक एक, उसके बाद माइनस चलता है अब, और बी प्लस सी दिया गया है, फिर सारणिक लगाएंगे, ये लाइन बंद होगी, ये लाइन बंद होगी, तो बचेगा बी सी एक एक, उसके बाद प्लस ये आपका रहेगा एक, फिर सारणिक बनेगी, ये बंद करेंगे, ये लाइन बंद होगी, तो बी सी बी सी और C plus A, C plus A, A plus B, A plus B, ये हो जाएगा बड़ा कोष्टक। ठीक है, अब आगे देखते हैं, तो एक बटे दो, ये आपका ए तो बना रहेगा, एक का गुणा इधर होगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सी प्लस ए रहेगा, माइनस ए प्लस बी क्या हो जाएगा, हो जाएगा ए प्लस बी। ठीक है, और इसके ऊपर से बड़ा सा कोष्टक, ये हो जाएगा माइनस का बी प्लस सी, और इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा बी माइनस सी प्लस का वन है, इसका मल्टीप्लाई इसके साथ होगा, यानी कि बी का मल्टीप्लाई होगा ए प्लस बी के साथ, और माइनस सी का मल्टीप्लाई होगा सी प्लस ए के साथ। ठीक है, अब आगे देखिए, हो जाएगा एक बटे दो, ए का अंदर गुणा करेंगे, ए का अंदर गुणा करने से पहले पहले हम अंदर सॉल्व कर लेते हैं। ठीक है, C plus A minus, minus अंदर जाएगा तो हो जाएगा A plus sorry A minus B, ये माइनस अंदर जाके निशान बदल देगा, माइनस का बी माइनस, यहाँ पर आपका फार्मूला लग रहा A plus B A minus B, यानी ए स्क्वायर माइनस ए यानी बी स्क्वायर और माइनस का सी स्क्वायर, एक कोष्टक लगा रहेगा। ठीक है, प्लस बी का अंदर गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा कितना, वन का गुणा करने का कोई मतलब है नहीं, बी का गुणा करेंगे तो हो जाएगा ए बी प्लस का बी स्क्वायर माइनस का सी स्क्वायर माइनस का सी स्क्वायर माइनस का ए सी। ठीक है, अब आगे देखिए, आगे सॉल्व करने के लिए हम देखिए ए से ए तो आपका कट जाएगा। ठीक है, अब जो भी बचता है वो हम आगे सॉल्व करते हैं ऊपर से। देखिए क्या बचा हुआ है, एक बटे दो, बड़ा कोष्टक लगाएंगे, ये ए बचा है और C minus B, C minus B minus अंदर जाएगा तो हो जाएगा माइनस का बी स्क्वायर और प्लस का सी स्क्वायर, और यहाँ पर आपका प्लस का ए बी है, प्लस का ए बी प्लस का बी स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर माइनस का सी स्क्वायर और माइनस का हो जाएगा ए सी। ठीक है, अब जो कटता हो तो उसे आपको आप काट सकते हैं, प्लस माइनस का प्लस का प्लस और ये माइनस का कट जाएगा तो हो जाएगा एक बटे दो ए का अंदर गुणा करेंगे हो जाएगा ए सी, ये हो जाएगा ए बी प्लस का ए बी माइनस का ए सी। तो ए सी प्लस और माइनस ए बी प्लस और माइनस कट जाएंगे, बचेगा एक बटे दो गुणे जीरो बराबर जीरो। तो लिखेंगे अतः, अतः तीनों बिंदु, तीनों बिंदु संरेख, संरेख है। ठीक है, तो इतने छोटे छोटे बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन आपको आराम से सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो आपका क्वेश्चन नंबर दो पूरी तरह से समाप्त हुआ। क्वेश्चन नंबर दो के बाद हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन देखिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर तीन में दो क्वेश्चन दिए गए हैं। ठीक है, और कहा गया है प्रत्येक में के का मान ज्ञात कीजिए यदि त्रिभुजों का क्षेत्रफल चार वर्ग इकाई है जहां बिंदु निम्नलिखित है। अब देखिए यहां पर जो हमें क्षेत्रफल दिया गया है ना, वो चार वर्ग इकाई दिया गया है, और इसको हम प्लस और माइनस के साथ सॉल्व करेंगे। ठीक है, प्लस और माइनस के साथ लिया जाता है त्रिभुज का क्षेत्रफल। तो लिखेंगे त्रिभुज का क्षेत्रफल, त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना दिया गया है, प्लस और माइनस चार वर्ग इकाई। और आपको पता है त्रिभुज का क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है, त्रिभुज का क्षेत्रफल एक बटे दो माड लगा देंगे, X one X two X three Y one Y two Y three एक एक एक। ठीक है, अब उसके बाद त्रिभुज का क्षेत्रफल जो है वो आपका प्लस और माइनस के साथ चार है, एक बटे दो एक्स वन। अब ये आपका एक्स वन होगा, देखिए समझिए, हमें पहला क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, पहला ये हो जाएगा X one Y one, X two Y two, X three Y three. ठीक है, अब वैल्यू का आप रख सकते हैं। तो एक्स वन का मान हो जाएगा आपका के, एक्स टू का मान हो जाएगा आपका फोर और एक्स थ्री का मान हो जाएगा जीरो, वाई वन का मान हो जाएगा जीरो, वाई टू का भी मान हो जाएगा जीरो और वाई थ्री का मान हो जाएगा दो और ये हो जाएंगे एक एक एक। ठीक है, अब इसको आप सॉल्व कर सकते हैं। तो इसको सॉल्व करेंगे, प्लस माइनस चार बराबर एक बटे दो और एक काम कर सकते हैं क्या, ये आपका दो भाग से गुणे में, ये भाग से गुणे में आ जाएगा तो कितना हो जाएगा, चार दूनी आठ हो जाएगा, ठीक है। अब हम इस के का, के का नंबर आएगा, यानी के को लिखेंगे तो ये बंद हो जाएगा, ये बंद हो जाएगा, बचेगा जीरो एक दो एक। अब माइनस जीरो, ये बंद हो जाएगा, ये लाइन बंद हो जाएगी, तो बचेगा चार जीरो एक एक और प्लस का एक, ये बंद करेंगे और ये बंद करेंगे, यानी चार जीरो जीरो दो। अब इसको आप सॉल्व कर सकते हैं, तो सॉल्व करेंगे प्लस माइनस आठ बराबर के, इसका मल्टीप्लाई इधर करेंगे तो जीरो हो जाएगा और दो एक अन्नम दो माइनस जीरो, अंदर आप गुणा भी कर दीजिए कुछ भी कर दीजिए, बाद में तो जीरो हो ही जाएगा, ठीक है। और उसके बाद हो जाएगा प्लस वन, चार दूनी आठ माइनस जीरो। तो आगे सॉल्व करेंगे तो प्लस माइनस आठ बराबर के का अंदर गुणा करेंगे तो माइनस का टू के माइनस जीरो गुणा करेंगे टोटल जीरो हो जाएगा, प्लस आठ एक अन्नम आठ। अब आगे इधर देखिए कितना बच गया, बच गया प्लस माइनस आठ माइनस बराबर माइनस का टू के और प्लस का आठ, प्लस का आठ, ठीक है। अब इसको थोड़ा पक्षांतर कर लेते हैं। पक्षांतर क्या करेंगे, धन से आपका ऋण में चला आएगा, यानी माइनस का टू के बराबर बनेगा प्लस माइनस आठ माइनस का आठ। अब यहाँ पर आपकी दो कंडीशन बनेगी, एक प्लस चिन्ह लेने पर, प्लस चिन्ह लेने पर हो जाएगा माइनस का टू के बराबर, ये आपका प्लस का आठ रहेगा और ये माइनस का आठ, ये कट जाएगा तो माइनस का टू के बराबर जीरो, तो के बराबर आ जाएगा जीरो। एक मान तो आपका ये हो गया। अब माइनस चिन्ह लेने पर, माइनस चिन्ह लेने पर तो हो जाएगा माइनस का टू के बराबर माइनस का आठ माइनस का आठ, तो माइनस का टू के बराबर माइनस का सोलह, माइनस माइनस कट जाएंगे, दो एक अन्नम दो, दो अठे सोलह, इससे के बराबर कितना आ गया आठ। ये दोनों आपके आंसर निकल आए क्वेश्चन नंबर पहला का, ठीक है, जिसमें क्वेश्चन नंबर जो दो है सेम टू सेम लगेगा और ये आपका रहेगा होमवर्क में, ठीक है। क्या आंसर आते हैं, के के दो मान आएंगे, क्या आंसर आते हैं कमेंट्स बॉक्स में आपको जरूर पिन करना है, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर तीन तक हमने बेहतरीन तरीके से सॉल्व कर लिया। अब सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर चार।
क्वेश्चन नंबर चार देखिए प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर चार में कहा गया है, वहां पर दो क्वेश्चन दिए गए हैं, दोनों क्वेश्चन एक ही प्रकार के क्वेश्चन है, सबसे अच्छी बात यह है, ठीक है। और इसमें हम एक क्वेश्चन आपको बता देते हैं, एक क्वेश्चन आपका होमवर्क में रहेगा, ठीक है। इसमें कहा गया सारणिकों का प्रयोग करके एक कामा दो और तीन कामा छः को मिलाने वाली रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए। अब मान लेते हैं पहला नंबर, ठीक है, ये हम पहला नंबर सॉल्व करेंगे, पहला नंबर। अब ये कोई एक रेखा है, यहाँ पर एक बिंदु मान लेते हैं ए है और यहाँ पर एक बिंदु बी है, जिसके निर्देशांक दिए गए हैं एक कामा दो और तीन कामा छः। ए और बी को मिलाने वाला कोई बिंदु जो सी स्थित है, बीच में कहीं पर भी स्थित है, जो ए और बी को मिलाता है, इसका निर्देशांक हम मान लेते हैं एक्स वन, सॉरी एक्स या वाई मान लेते हैं, एक्स कामा वाई। अब ये तीनों बिंदु जो हैं एक ही रेखा में है, इसका मतलब संरेख है, और संरेख है तो त्रिभुज का क्षेत्रफल जीरो होगा, ठीक है। तो लिखेंगे तीनों बिंदु, यहाँ पर पहले ही बता देंगे, तीनों बिंदु, तीनों बिंदु एक ही, एक ही रेखा पर, रेखा पर स्थित है, स्थित है, अतः, अतः त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर जीरो होगा, ठीक है। तो सीधे सीधे हम त्रिभुज का क्षेत्रफल का सीधे फार्मूला रखते हैं, एक बटे दो X one X two X three Y one Y two Y three one one one, और त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा, जीरो मिलेगा, ठीक है। अब ये आपका दो गुणे से भाग में भी जाएगा तब भी, और ना भेजना चाहे तब भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। एक्स वन की वैल्यू रखिए, ये आपका हो जाता है एक्स वन। देखिए तीनों एक ही रेखा में है तो ये हो जाएगा आपका एक्स वन वाई वन। आप इसको चाहे एक्स टू वाई टू मान लीजिए, चाहे इसको मान लीजिए, आएगा आपका सेम टू सेम आंसर, ठीक है। और ये हो जाता है आपका एक्स थ्री वाई थ्री। कोई दिक्कत है क्या? अब वैल्यू को रख दीजिए, एक्स वन की वैल्यू एक, एक्स टू की वैल्यू है एक्स और एक्स थ्री की वैल्यू है तीन, इसी प्रकार वाई वन की वैल्यू है दो, वाई टू की वैल्यू है वाई और वाई थ्री की वैल्यू है छः, एक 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 बराबर जीरो। तो ये हमारे पास बचेगा एक, क्या बचेगा एक, ये हो जाएगा एक्स तीन दो वाई छः एक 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 बराबर जीरो। ये भाग से गुणे में चला गया, दो आपका जीरो हो गया। अब इसका हम विस्तार करेंगे, ठीक है। तो लिखेंगे आर वन के सापेक्ष विस्तार, आर वन के सापेक्ष विस्तार करने पर, विस्तार करने पर आर वन तो आप जान ही चुके हैं कि ये पहली पंक्ति होती है आर वन, ठीक है। तो किसका नंबर आ जाता है आपका वन का, वन है तो ये लाइन बंद होगी, ये लाइन बंद होगी, जो बचेंगे उन्हें हम लिख लेंगे वाई छः एक एक रहेगा माइनस और ये हो जाएगा दो, फिर ये लाइन बंद होगी, ये लाइन एक्स थ्री एक एक, एक्स थ्री एक एक प्लस उसके बाद हो जाएगा आपका वन और फिर साढ़े का निशान लगाएंगे, ये बंद होगा, ये बंद होगा, एक्स वाई तीन छः, एक्स वाई तीन छः बराबर आपका क्या है, जीरो है, ठीक है। आगे देखिए, अब एक का गुणा वाई में करेंगे तो वाई आएगा, छः का गुणा एक में करेंगे तो माइनस का छः आएगा, माइनस का दो, ये हो जाएगा एक्स, तीन का गुणा एक में करेंगे तो हो जाएगा तीन प्लस वन, ये हो जाएगा six x minus three y बराबर जीरो, ठीक है। आगे देखिए, वन के अंदर गुणा करेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, माइनस दो के अंदर गुणा करेंगे तो two x plus minus plus हो जाएगा, दो तिहाई छः और प्लस वन के अंदर गुणा करेंगे तो six x minus three y बराबर जीरो। अब आगे आप एक्स वाले देखिए, पहले एक एक्स वाला ये है, एक ये है, छः में से दो जाएगा, बचेगा चार एक्स, ठीक है। वाई वाला देखिए, ये थ्री वाई है, ये एक वाई, तीन में से एक जाएगा तो माइनस का टू वाई बचेगा, प्लस छः माइनस छः कट जाएगा और अब कुछ बचता है क्या, कुछ नहीं बचता है, और बराबर में आपका हो जाएगा जीरो। तो ये हो जाएगा फोर एक्स बराबर टू वाई माइनस से प्लस में दो एक अन्नम दो, दो दूनी चार, जिससे टू एक्स बराबर आया वाई। या तो ये आप रख सकते हैं या टू एक्स माइनस वाई बराबर जीरो, ये भी आपका सही हो जाएगा, ठीक है। और ये दो नंबर जो है, ये क्वेश्चन नंबर जो दो है, ये आपका रहेगा होमवर्क में, ठीक है। इसका आंसर क्या आता है आप कमेंट्स बॉक्स में जरूर आंसर दीजिएगा, ठीक है। आपके कमेंट्स का जरूर इंतजार रहेगा। तो क्वेश्चन नंबर चार हमने बेहतरीन तरीके से सॉल्व कर लिया। एक से चार तक कहीं पर कोई दिक्कत आई हो तो आप बता सकते हैं, ठीक है। और आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच देखिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर पाँच में कहा गया यदि शीर्ष माइ दो कामा माइनस छः, चार पाँच और के कामा चार है, ठीक है, वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल पैंतीस वर्ग इकाई हो तो के का मान ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर चार विकल्प आपको दिए गए हैं, चार विकल्पों में से कोई भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है मतलब ये दो तो होंगे ही नहीं। क्यों नहीं होंगे? क्योंकि त्रिभुज के दो आंसर आएंगे, ठीक है, के के दो आंसर आएंगे। क्यों? क्योंकि त्रिभुज का क्षेत्रफल प्लस और माइनस दोनों में लिया जाएगा, ठीक है। तो लिखेंगे त्रिभुज का क्षेत्रफल, सीधे हम फार्मूला लिखेंगे, त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटे दो हो जाएगा x one sorry x one x two x three y one y two y three एक एक एक, ये हो जाएगा, ठीक है। जिसमें त्रिभुज का क्षेत्रफल दिया गया पैंतीस और इसको हम लिखेंगे प्लस माइनस के साथ पैंतीस का क्षेत्रफल पैंतीस, ठीक है, और एक बटे दो एक्स वन वाई वन कौन होंगे आपके, इसमें हम संकेत लिख देते हैं, ठीक है। ये हो जाएगा आपका एक्स वन, ये y one, x two y two, x three y three, ठीक है। अब हम वैल्यू रख देते हैं, तो एक्स वन का मान कितना है, एक्स वन का मान दिया गया है दो, एक्स टू का मान दिया गया है पाँच, एक्स थ्री का मान दिया गया है के, वाई वन का मान है माइनस का छः, वाई टू का मान है फोर और वाई थ्री का मान है चार, एक एक एक। अब इसको हम प्रूफ करेंगे, मतलब ये सॉल्व करेंगे, के का मान निकालेंगे। ये आपका दो भाग से गुणे में आ जाएगा, यानी ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा पैंतीस दूनी सत्तर हो जाएगा, और ये हो जाएगा दो, दो है, दो को जब दबाएंगे तो ये बंद होगा, ये बंद होगा, बचेगा क्या, चार चार एक एक, ठीक है। बीच में रहता है माइनस और ये आपका माइनस का छः है, फिर ये बंद होगा, ये बंद होगा, हो जाएगा पाँच के एक एक प्लस का वन, ये बंद करेंगे तो बचेगा पाँच के फोर फोर, ठीक है। आगे इसको हम सॉल्व करेंगे तो प्लस माइनस सत्तर बराबर दो, एक का गुणा चार में करेंगे तो चार माइनस चार, माइनस माइनस प्लस का छः हो जाएगा, ये हो जाएगा पाँच एक नम पाँच, के का गुणा एक में करेंगे तो के आएगा, प्लस वन, वन है, ये हो जाएगा चार पंचे बीस माइनस हो जाएगा चार के, ठीक है। अब उसके बाद आगे प्लस माइनस आपके कट जाएंगे, जिससे आएगा प्लस माइनस सत्तर, दो का गुणा जीरो में करेंगे तो जीरो हो जाएगा, ये हो जाएगा प्लस छः का गुणा पाँच में करेंगे छः पंचे तीस, ये हो जाएगा छः के प्लस अंदर एक का गुणा करेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। अब आगे ये हो जाएगा आपका प्लस माइनस सत्तर बराबर तीस बीस पचास, कितना हो जाएगा पचास, छः के चार के माइनस का दस के हो जाएगा। अब आगे देखिए, ये तो आपका प्लस माइनस का सत्तर तो बचा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं। ये आपका यहाँ से हम दस कॉमन कर सकते हैं क्या? बिल्कुल कर सकते हैं, तो बचेगा पाँच माइनस के, तो आपका दस से दस कट जाएगा, सत्तर कट जाएगा, सात बचेगा, यानी प्लस माइनस का सत्तर बराबर पाँच माइनस के, ठीक है। एक आपका प्लस चिन्ह लेने पर आएगा जो आएगा सात बराबर पाँच माइनस के, एक आपका माइनस चिन्ह लेने पर आएगा माइनस सात बराबर पाँच माइनस के, दोनों को सॉल्व करेंगे तो ये आपका धन श्रेणी में चला आएगा, यानी सात माइनस पाँच बराबर माइनस का के, तो ये हो जाएगा दो बराबर माइनस का के, तो के बराबर माइनस का दो। एक वैल्यू तो ये आ गई आपकी, ठीक है। दूसरा माइनस का सात ये धन श्रेणी में चला आएगा बराबर माइनस का के, सात पाँच माइनस का बारह बराबर माइनस का के, माइनस माइनस कट जाएगा तो के बराबर आ जाएगा बारह, यानी कि एक आपका माइनस का दो, एक आपका प्लस का बारह, कौन सा मिल रहा? डी नंबर आपका राइट है, ठीक है बच्चों। तो एक से पाँच तक में कोई समस्या हुई हो, कोई डाउट हुआ हो तो आप जरूर पूछिएगा हमसे, ठीक है। और कल की क्लास में हम बहुत बेहतरीन तरीके से सॉल्व करेंगे, जिसमें हम पढ़ेंगे सारणिक के सहखंडज के बारे में, ठीक है। तो उपसारणिक, उप, उप, उपसहखंडज, सहखंडज, वो सारे के सारे कल की क्लास में डिस्कशन कर लेंगे, ठीक है। तो आज की क्लास में हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद बच्चों, और हम आपकी क्लास यहीं पर समाप्त करते हैं, ठीक है। तब तक के लिए bye bye, tata, see you.